हमारे नक्षत्र की सीरीज में हम बात करते हैं मूल नक्षत्र के प्रोफेशंस पर। यदि किसी का मूल नक्षत्र दशम भाव से जुड़ता है, दशमेश यहाँ बैठा होता है या जो ग्रह बैठा है वो दशम भाव को दृष्ट कर रहा है या आपके दशम भाव में ही मूल नक्षत्र आता है, तो ऐसी स्थिति में व्यक्ति भिन्न प्रकार के काम कर सकता है। मूल नक्षत्र तह तक जाता है तो ऐसे लोग जो हैं वो शोध कर सकते हैं। ऐसे लोग जो हैं वो आर्किटेक्चर और स्पेशली आर्कियोलॉजी का काम बहुत अच्छे से कर सकते हैं। यही नहीं, ऐसे लोग जो हैं वो धन धान खलियान का भी काम कर सकते हैं और साथ ही ये लोग जो हैं वो गुप्तचर विभाग में भी काम कर सकते हैं। बंदूक आदि ये सब आर्म्स एंड एम्यूनेशंस का भी काम इनको बहुत अच्छे से करना आता है। तो अब यहाँ कौन सा ग्रह बैठा है ये भी हमें देखने की आवश्यकता है। यदि मंगल बैठा है तो आप गुप्तचर का विभाग में काम कर सकते हैं, आप आर्म्स एंड एम्यूनेशंस के साथ काम कर सकते हैं। यदि गुरु बैठा है तो आप शोध कर सकते हैं। केतु बैठा है तो आप दवाइयों का काम कर सकते हैं। चंद्रमा बैठा है तो ऐसी स्थिति में आप अनाज पानी का काम कर सकते हैं। डिपेंड करता है कि ग्रह कौन सा मूल नक्षत्र में बैठा हुआ है।